हेलो प्यारे बच्चों, मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 8 गणित की प्रश्नावली 8.2। प्रश्न संख्या 6 से हम प्रश्नों को हल करेंगे। 1 से 5 तक के प्रश्न हम पहले हल कर चुके हैं पिछले वीडियो में, तो प्रश्न संख्या 6 से शुरू करते हैं। सेल के दौरान एक दुकान अपनी वस्तुओं के अंकित मूल्य पर 10% बट्टा देती है। 1450 रुपये अंकित मूल्य वाला एक जीन्स और दो कमीजें, जिनमें से प्रत्येक का अंकित मूल्य 850 रुपये है, को खरीदने के लिए किसी ग्राहक को कितना भुगतान करना पड़ेगा? तो बच्चों पहले यहाँ पर देखते हैं कि अंकित मूल्य और बट्टा क्या होता है, उसको समझते हैं। कई बार दुकानदार क्या करते हैं, अपने माल को बेचने के लिए उस माल के ऊपर कुछ छूट देते हैं ताकि ग्राहक उस माल को छूट के लालच में, छूट के प्रलोभन में उस माल को खरीद ले। तो वो क्या करते हैं, अपने जो आइटम होता है उनके पास, जिसको वस्तुएं होती हैं, जिनको बेचना होता है, वो उसके ऊपर एक मूल्य अंकित कर देते हैं। जो उसका वास्तविक मूल्य होता है उसके ऊपर वो एक स्टिकर लगा करके एक नया मूल्य लिख देते हैं। जैसे मान लो कोई 100 रुपये की चीज़ है तो उसके ऊपर वो एक अलग से स्टिकर लगा करके एक सौ बीस रुपये, एक सौ तीस रुपये अंकित कर देते हैं। तो वही जो नया मूल्य है वही कहलाता है अंकित मूल्य। तो उस अंकित मूल्य के ऊपर फिर वो छूट देते हैं, तो उसको बोलते हैं बट्टा। यहाँ पर हमने जीन्स का अंकित मूल्य लिख लिया 1450 रुपये और दो कमीज़ों का अंकित मूल्य है 1700 रुपये, क्योंकि एक जो कमीज़ है उसका अंकित मूल्य 850 रुपये है और दो कमीज़ें हैं तो 850 गुणा दो सत्रह सौ रुपये। अब इसके ऊपर बट्टा या छूट कितनी है वो लिखते हैं। बट्टा देती है वो 10%, इनके ऊपर बट्टा देती है। तो हम पहले जीन्स के ऊपर बट्टा निकालेंगे कितना है या जीन्स के ऊपर कितनी छूट मिलती है। तो जीन्स पर बट्टा कितना हो जाएगा, 10%, 1450 का 10% यानी 1450 गुणा दस बटे सौ, ये हमारे पास कट जाएगा एक सौ पैंतालीस रुपये। यानी जीन्स के ऊपर उसको एक सौ पैंतालीस रुपये की छूट मिल रही है। तो जीन्स का मूल्य क्या हो जाएगा, जीन्स का जो मूल्य है, यानी जितने रुपए में ग्राहक को वो मिलेगी, चौदह सौ पचास उसका अंकित मूल्य था, उसमें से हमने एक सौ पैंतालीस बट्टा घटा दिया, यानी जीन्स का जो मूल्य हो जाएगा वो हो जाएगा अंकित मूल्य घटा छूट या बट्टा। तो चौदह सौ पचास घटा एक सौ पैंतालीस, ये हमारे पास आएगा तेरह सौ पाँच रुपये। अब इसी प्रकार हम निकालेंगे बट्टा दोनों कमीज़ों के ऊपर। कमीज़ों का जो अंकित मूल्य है वो हमारे पास है सत्रह सौ रुपये। तो कमीज़ों के ऊपर जो छूट हो जाएगी वो कितनी है, दस प्रतिशत। तो निकालते हैं वो कमीज़ों पर बट्टा कितना, दस प्रतिशत, वो भी दस प्रतिशत ही है। कमीज हमारे पास है सत्रह सौ रुपये की, तो सत्रह सौ का दस प्रतिशत, सत्रह सौ गुणा दस बटे सौ, ये हमारे पास हो जाएगा दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, सत्रह गुणा दस एक सौ सत्तर रुपये। यानी कि कमीज़ों के ऊपर, दोनों कमीज़ों पर एक सौ सत्तर रुपये की छूट ग्राहक को मिली है। तो कमीज़ों का मूल्य क्या हो जाएगा, कमीज़ों का मूल्य जो ग्राहक को चुकाना है वो बराबर हो जाएगा सत्रह सौ घटा एक सौ सत्तर, यानी अंकित मूल्य घटा बट्टा। तो मूल्य क्या होगा, अंकित मूल्य घटा बट्टा। अंकित मूल्य सत्रह सौ और छूट मिली बट्टा मिला एक सौ सत्तर रुपये, पंद्रह सौ तीस रुपये। तो जो हमारी जीन्स थी उसके ऊपर बट्टा एक सौ पैंतालीस मिलने के बाद वो उस ग्राहक को पड़ेगी तेरह सौ पाँच रुपये की, और जो कमीज़ है उस पर बट्टा मिलने के बाद एक सौ सत्तर रुपये का वो ग्राहक को मिलेगी पंद्रह सौ तीस रुपये में। तो हमें बताना है कि इनको ख़रीदने के लिए ग्राहक को कितने रुपए देने पड़ेंगे या कितना भुगतान करना पड़ेगा। तो कुल भुगतान कितना हो जाएगा, कुल भुगतान यानी जो ग्राहक को दुकानदार को पैसे देने हो, कितने देने हैं, तेरह सौ पाँच और कमीज़ों के लिए पंद्रह सौ तीस, तो कुल हमारे पास हो जाएंगे अट्ठाईस सौ पैंतीस रुपये। यानी इतने रुपए दुकानदार को देने हैं उस ग्राहक ने। प्रश्न संख्या सात है, एक दूध वाले ने अपनी दो भैंसों को बीस हज़ार रुपये प्रति भैंस की दर से बेचा। प्रति भैंस यानी एक भैंस को बीस हज़ार रुपये में, तो दो भैंसों को चालीस हज़ार रुपये में। एक भैंस पर उसे पाँच परसेंट का लाभ तथा दूसरी भैंस पर दस परसेंट की हानि हुई है। इस सौदे में कुल लाभ तथा कुल हानि ज्ञात कीजिए।
तो बच्चों, जो लाभ या हानि होती है वो निर्भर करती है किसके ऊपर? क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य पर। क्रय मूल्य होता है कितने में कोई चीज़ हमने खरीदी, खरीदना होता है क्रय मूल्य, और कितने में उसको हमने बेचा वो कहलाएगा विक्रय मूल्य। तो अगर क्रय मूल्य ज़्यादा है और विक्रय मूल्य थोड़ा है, यानी कि कोई चीज़ हमने खरीदी ज़्यादा में और बेची थोड़े में, तो हमें क्या होती है? हानि। और हमने कोई चीज़ खरीदी यानी क्रय मूल्य हमारा है कम और विक्रय मूल्य हमने बेचा उसको ज़्यादा में, तो हमें होता है लाभ। तो लाभ किसके बराबर होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य घटा क्रय मूल्य। और हानि क्या होगी? क्रय मूल्य घटा विक्रय मूल्य। तो इस सवाल में हमें ये बताना है कि इस सौदे में कुल लाभ हुआ या हानि हुई। तो यहाँ पर हमें विक्रय मूल्य तो दे रखा है, लेकिन क्रय मूल्य हमें नहीं दिया हुआ। विक्रय मूल्य में पता है कि एक भैंस का विक्रय मूल्य है वो बीस हज़ार रुपये है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि क्रय मूल्य कितना है। हमें लाभ दिया और एक पर हानि दी हुई है, तो हमें यहाँ क्रय मूल्य पहले मानना पड़ेगा। तो मान के चलेंगे कि माना क्रय मूल्य और फिर इस सवाल को हल करेंगे। हम यहाँ पर बारी बारी इसे दोनों भैंसों के लिए इसको हल करेंगे। तो मान लिया जो पहली भैंस है उसके लिए क्रय मूल्य है एक्स रुपये और दूसरी भैंस का क्रय मूल्य है वाई रुपये, यानी पहली भैंस खरीदी एक्स रुपये में और दूसरी भैंस खरीदी वाई रुपये में। अब विक्रय मूल्य कितना है पहली भैंस के लिए? विक्रय मूल्य है बीस हज़ार रुपये दिया हुआ हमें। दूसरी भैंस का जो विक्रय मूल्य है इसको मैं लिख देता हूँ वी और मु, यानी कि विक्रय मूल्य शॉर्ट फॉर्म में, इसका मतलब है विक्रय मूल्य बराबर वो भी कितना है बीस हज़ार रुपये। अब पहली भैंस पर, एक भैंस पर मान लेते हैं कि पहली भैंस पर उसको लाभ हुआ है पाँच परसेंट दिया हुआ हमें ये, और दूसरी पे उसको क्या हुई है हानि, वो दे रखी है दस प्रतिशत। तो हम यहाँ पर क्रय मूल्य निकालेंगे। क्रय मूल्य का सूत्र हमारे पास क्या होता है? क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणा सौ बटे सौ जमा लाभ प्रतिशत। अगर लाभ हुआ है तो जमा हो जाएगा और हानि है तो घट जाएगा। इस दूसरे केस में यहाँ पर हमारे पास क्रय मूल्य क्या होगा? विक्रय मूल्य गुणा सौ बटे सौ घटा हानि प्रतिशत, क्योंकि यहाँ पर हानि हुई है, हानि है तो घटेगा और लाभ है तो जुड़ेगा। तो यहाँ पर हम रखेंगे क्रय मूल्य हमारे पास है एक्स, एक्स बराबर विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य है बीस हज़ार रुपये, मान रखेंगे हम गुणा सौ बटे सौ जमा लाभ, सौ जमा लाभ प्रतिशत है पाँच। इसी प्रकार यहाँ करेंगे, क्रय मूल्य है वाई, विक्रय मूल्य है बीस हज़ार गुणा सौ बटे सौ घटा हानि प्रतिशत, सौ घटा दस। अब इनको बारी बारी सॉल्व करेंगे। X बराबर हो जाएगा बीस हज़ार गुणा सौ बटे एक सौ पाँच। इसको पाँच से काट देंगे, इक्कीस, इसको पाँच से काटेंगे, पाँच चौके बीस, चार हज़ार आ जाएगा हमारे पास। ये हो जाएगा चार हज़ार गुणा सौ, ऊपर तीन जीरो और दो पाँच जीरो हैं तो चार के आगे पाँच जीरो लग जाएंगी, बटे इक्कीस। इसको हल करेंगे, y बराबर बीस हज़ार गुणा सौ, सौ घटा दस नब्बे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, ऊपर आएगा एक दो तीन और दो पाँच जीरो और बटे नौ। अब हम इनको भाग करेंगे तो भाग करना आपको आता होगा, फिर मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक बार। चार लाख को इक्कीस से भाग करना है तो सबसे पहले एक पे जाएगा, एक पे जाएगा इक्कीस, घटाएंगे हमारे पास बचेगा ये उन्नीस, फिर इस जीरो को उतारेंगे, अभी हमारे पास जाएगा आठ पे, नौ पे, कितने में जाएगा नौ पर, एक सौ नवासी, एक बचेगा। फिर हम इस जीरो को उतारेंगे, हमारे पास दस हो जाएगा, भाग नहीं जाएगा, ऊपर जीरो लगेगी। फिर इस जीरो को उतारेंगे सौ, अब जाएगा चार पर, इक्कीस चौके चौरासी, ये बचेगा हमारे पास सोलह। अब इस जीरो को उतारेंगे, अब ये हमारे पास जाएगा सात पर, इक्कीस साते एक सौ सैंतालीस, ये बच जाएगा हमारे पास तेरह। दशमलव यहाँ लगाएंगे, यहाँ भी दशमलव, एक जीरो, यहाँ जीरो उतारेंगे, अब ये जाएगा छः पर, इक्कीस छिक्के एक सौ छब्बीस, ये बचेगा चार, फिर जीरो उतारेंगे, अब जाएगा ये एक पर। तो इस तरह से हम दो स्थान तक इसका मान निकाल लेंगे, हमारे पास ये आ जाएगा। इसको आगे करना चाहो तो एक अंक तक आगे और कर सकते हैं हम, ये नौ पे चला जाएगा यहाँ पर।
तो इसका शुद्ध मान हमारे पास हो जाएगा यहाँ से एक सौ नब्बे सैंतालीस दशमलव छः। अब ये अंक क्या है, पाँच या पाँच से बड़ा है तो इससे पहले वाले में एक जोड़ देंगे हम, तो छः के बाद ये एक का क्या बन जाएगा, दो। तो ये हमारे पास आ जाएगा उन्नीस हज़ार सैंतालीस दशमलव छः दो इतने रुपये। हम वाई को हम हल करेंगे, बीस दो लाख को भाग देंगे नौ से। इसको भी आपने उसी तरीके से भाग कर देना है जैसे इस सवाल को किया है। तो ये हमारे पास आ जाएगा दो हज़ार दो सौ बाईस दशमलव दो दो। इसको आपने अपने आप भाग दे देना है इतने रुपए। तो हमारे पास अब कुल जो क्रय मूल्य है वो क्या हो जाएगा, कुल क्रय मूल्य यानी दोनों भैंसों का क्रय मूल्य। ये यहाँ पे हमने मिस्टेक कर दी, भाग करेंगे आएगा बाईस हज़ार, बाईस हज़ार दो सौ बाईस, बाईस हज़ार दो सौ बाईस आएगा हमारे पास। इसको जोड़ेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा इकतालीस हज़ार दो सौ उनहत्तर रुपये चौरासी पैसे। बीस हज़ार जमा बीस हज़ार, ये हो जाएगा हमारे पास चालीस हज़ार रुपये। तो क्रय मूल्य हमारा था इकतालीस हज़ार दो सौ उनहत्तर रुपये चौरासी पैसे और विक्रय मूल्य हमारे पास है चालीस हज़ार रुपये, यानी क्रय यहाँ पर ज़्यादा है और विक्रय कम है। उसने जो खरीदी है वो खरीदी ज़्यादा में है और बेची कम में है, तो उसको क्या होगी, हानि। हानि बराबर होती है क्रय मूल्य घटा विक्रय मूल्य। तो ये हमारे पास हो जाएगी इकतालीस हज़ार दो सौ उनहत्तर दशमलव आठ चार घटा चालीस हज़ार, यह आ जाएगा एक हज़ार दो सौ उनहत्तर रुपये चौरासी पैसे। प्रश्न संख्या आठ है, एक टेलीविज़न का मूल्य तेरह हज़ार रुपये है, इस पर बारह प्रतिशत की दर से बिक्री कर वसूला जाता है। यदि विनोद एक टेलीविज़न को खरीदता है तो उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात करो। बच्चों यहाँ पर टेलीविज़न का जो मूल्य है वो तेरह हज़ार रुपये दे रखा है और उसके ऊपर बारह प्रतिशत क्या है, कर है, बिक्री कर, यानी टैक्स उसके ऊपर बारह प्रतिशत है। तो वो टेलीविज़न आपको तेरह हज़ार में नहीं मिलेगा, वो तेरह हज़ार के ऊपर बारह प्रतिशत टैक्स लग करके फिर आपको वो मिलेगा। तो विनोद उसको खरीदता है तो उसको कितने रुपए दुकानदार को देने होंगे या उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात करो। तो यहाँ पर हम पहले उसके ऊपर टैक्स निकालेंगे कि कितना टैक्स उसके ऊपर वसूला जाता है। तो टेलीविज़न का जो मूल्य है वो है तेरह हज़ार रुपये और बिक्री कर है बारह प्रतिशत। तो हम निकालेंगे कि बारह प्रतिशत की दर से कितना बिक्री कर बनेगा। तो क्या हो जाएगा वो, जो बिक्री कर होगा वो किसके बराबर होगा, बारह प्रतिशत तो है, लेकिन रुपये में कितना होगा वो निकालना हमें। तो वो है तेरह हज़ार के ऊपर बारह प्रतिशत, तेरह हज़ार का बारह प्रतिशत यानी कि तेरह हज़ार गुणा बारह बटे सौ, तेरह हज़ार का बारह प्रतिशत का माने गुणा तेरह हज़ार गुणा बारह बटे सौ। इसको हल करेंगे हम, जीरो कट जाएगी, तेरह एक सौ तीस गुणा बारह हमारे पास आएगा, जीरो लगा दी हमने, बारह गुणा तीन बारह तिया छत्तीस, तीन बारह एकम बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह सौ साठ रुपये, यानी पंद्रह सौ साठ रुपये उसके ऊपर टैक्स है बारह प्रतिशत की दर से। अब उसको विनोद खरीदता है तो उसको तेरह हज़ार रुपये ये और साथ में पंद्रह सौ साठ टैक्स कर ये देना पड़ेगा, तब उसको वो टेलीविज़न मिलेगा। तो भुगतान की जाने वाली राशि, भुगतान की जाने वाली राशि हमारे पास हो जाएगी, जो उसका मूल्य है वो तेरह हज़ार जमा उसके ऊपर जो टैक्स लगा है पंद्रह सौ साठ रुपये, तो ये कुल हो जाएगा चौदह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये, यानी इतने रुपये विनोद को देने होंगे दुकानदार को। प्रश्न संख्या नौ है, अरुण एक जोड़ी स्केट्स पहिए वाले जूते, स्केट्स क्या होते हैं, पहिए वाले जूते जिनके नीचे पहिए होते हैं उनको हम स्केट्स बोलते हैं, किसी सेल से खरीद कर लाया जिस पर दिए गए बट्टे की दर बीस प्रतिशत थी। यदि उसके द्वारा भुगतान की गई राशि सोलह सौ रुपये है तो अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। तो बच्चों यहाँ हमें यहाँ पर अंकित मूल्य ज्ञात करना है। वो उसको सोलह सौ रुपये में खरीद के लाया है और उसको उसके ऊपर बीस प्रतिशत की छूट भी मिली है। तो हमें ये बताना है कि दुकानदार ने उसके ऊपर अंकित मूल्य क्या रखा हुआ था, वो हमें ज्ञात करना है। तो अंकित मूल्य तो यहाँ पर क्या होगा, अंकित मूल्य तो सोलह सौ से क्या होगा, ज़्यादा ही होगा। क्यों? अंकित मूल्य के ऊपर छूट मिल करके, अंकित मूल्य के ऊपर छूट मिली है उसको बीस प्रतिशत, और जब उसको सोलह सौ रुपये में वो जूते मिले हैं तो अंकित मूल्य क्या होगा, सोलह सौ से ज़्यादा ही होगा। तो हम इस अंकित मूल्य को ज्ञात करना है। हम यहाँ पर मान के चलेंगे कि माना अंकित मूल्य एक्स रुपये, क्योंकि ऐसे सवालों में जो हमें ज्ञात करना होता है उसको हम मान के चलते हैं कि माना अंकित मूल्य बराबर एक्स रुपये। बट्टे की दर है जो बट्टा दर दे रखी है बीस प्रतिशत, और यहाँ पर उसके द्वारा भुगतान की गई राशि, यानी कि दुकानदार ने ये कह सकते हैं कि दुकानदार ने उसको कितने रुपए में बेचा, सोलह सौ रुपये में, यानी ये कह सकते हैं कि विक्रय मूल्य हमारे पास कितना है, सोलह सौ रुपये।
दुकानदार ने उसको सोलह सौ में बेचा है तो उसने सोलह सौ में ख़रीदा है, तो दुकानदार के लिए विक्रय मूल्य हो जाएगा सोलह सौ रुपये। तो यहाँ पर यहाँ पर हम पहले क्या निकालेंगे, छूट या बट्टा निकालेंगे कितना है, बट्टा या छूट वो है बीस प्रतिशत किसके ऊपर, अंकित मूल्य के ऊपर, क्योंकि बट्टा हमेशा मिलता है अंकित मूल्य के ऊपर। अंकित मूल्य था एक्स, उसके ऊपर बीस प्रतिशत यानी एक्स का बीस प्रतिशत, एक्स गुणा बीस बटे सौ, ये कट जाएगा दो से दो एकम दो, दो पंजे दस, ऊपर हमारे पास एक्स नीचे है पाँच, यानी एक्स बटे पाँच रुपये छूट मिली है अंकित मूल्य के ऊपर। तो अंकित मूल्य हमारा एक्स था, उसके ऊपर छूट दे दी एक्स बटा पाँच रुपये। छूट मिलने के बाद वो कितने में मिला उसको, सोलह सौ रुपये में। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो अंकित मूल्य है एक्स, उसमें छूट है एक्स बटे पाँच रुपये, और फिर वो कितने मिला है उसको, सोलह सौ रुपये में। तो यहाँ से एक्स घटा एक्स बटे पाँच बराबर हो जाएगा सोलह सौ। देखो समझना इसको, अंकित मूल्य हमारे पास था एक्स रुपये, उसके ऊपर छूट मिल गई उसको एक्स बटा पाँच रुपये, तो कितने मिल गया उसको वो सोलह सौ रुपये में। मान लिया जो अंकित मूल्य है वो सौ रुपये है और उस पर आपको छूट मिल गई बीस रुपये, तो आप लोग कितने मिलेगा वो, सौ घटा बीस यानी अस्सी रुपये में। तो यहाँ पर भी यही है, एक्स उसका अंकित मूल्य था और उस अंकित मूल्य के ऊपर उसको छूट मिल गई एक्स बटे पाँच रुपये। तो अंकित मूल्य में से हम वो छूट घटाएंगे तभी हमारे पास क्या आएगा, भुगतान करने वाली राशि यानी विक्रय मूल्य। अंकित मूल्य में से हमने घटा दिया क्या, बट्टा, तो हमारे पास क्या आ गया, विक्रय मूल्य कि इतने रुपए में वो चीज़ बेची है। तो इसको हम हल करेंगे, या हम लिख सकते हैं प्रश्नानुसार। इसको हल करेंगे, लघुत्तम लेंगे इसका, एक और पाँच का पाँच आएगा, भाग देंगे एक से, पाँच एक्स घटा एक्स बराबर सोलह सौ। यहाँ से हमारे पास ये आर पार गुणा कर देंगे, पाँच एक्स घटा एक्स, इसको पहले घटाएंगे, ये हमारे पास हो जाएगा चार एक्स, चार एक्स बटे पाँच बराबर सोलह सौ। अब इसको आर पार गुणा कर देंगे, आर पार गुणा करने के बाद ये हमारे पास क्या आएगा, चार एक्स गुणा एक हो जाएगा चार एक्स बराबर सोलह सौ गुणा पाँच। ये गुणा करने पर हमारे पास आ जाएगा ये गुणा करने पर हमारे पास आएगा सोलह सौ गुणा पाँच, सोलह पंजे अस्सी, यानी आठ हज़ार। तो चार एक्स बराबर है आठ हज़ार। तो यहाँ से हमारे पास x बराबर हो जाएगा आठ हज़ार भाग में चार नीचे आ जाएगा, काट देंगे चार दूनी आठ, यानी दो हज़ार। अंकित मूल्य बराबर दो हज़ार रुपये, यानी उसके ऊपर अंकित मूल्य क्या था, दो हज़ार था, और उसके ऊपर बीस परसेंट छूट मिलने के बाद वो सोलह सौ रुपये में उसको मिली है। प्रश्न संख्या दस है, मैंने एक हेयर ड्रायर आठ प्रतिशत वैट सहित पाँच हज़ार चार सौ रुपये में ख़रीदा। वैट को जोड़ने से पहले का उसका मूल्य ज्ञात कीजिए। हेयर ड्रायर क्या होता है बच्चों? हेयर ड्रायर होता है बालों को सुखाने वाली एक मशीन। ड्रायर माने सुखाना, तो बालों को सुखाने की एक मशीन होती है, उसको बोलते हैं हेयर ड्रायर। वो गर्म हवा फेंकती है और बाल होते हैं वो सूख जाते हैं। तो बालों को संवारने या सुखाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, हेयर ड्रेसर या हेयर ड्रायर उसको बोलते हैं। तो वो आठ प्रतिशत वैट सहित, वैट होता है एक प्रकार का टैक्स, वी ए टी वैट, जिसको बोलते हैं वैल्यू एडेड टैक्स। ये प्रकार का ये भी एक कर है, टैक्स है। तो आठ प्रतिशत टैक्स लगने के बाद चौवन सौ रुपये में वो खरीदा है। तो वैट को जोड़ने से पहले उसका मूल्य ज्ञात कीजिए, यानी कि अगर वो आठ प्रतिशत वैट नहीं लगता तो वो मुझे कितने रुपए में मिलता, ये बताना है। तो यहाँ लिखेंगे हेयर ड्रायर का मूल्य कर सहित या वैट सहित चौवन सौ रुपये, और उसके ऊपर वैट या जो टैक्स है वो कितना है, आठ प्रतिशत, यानी कि इस चौवन सौ के अंदर ये आठ प्रतिशत टैक्स भी शामिल है, और हमें इस टैक्स के बिना इसका मूल्य क्या होगा वो बताना है। तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कि वैट जोड़ने से पहले उसका मूल्य या वास्तविक मूल्य, तो माना हेयर ड्रायर का वास्तविक मूल्य, तो वास्तविक से मतलब है हमारा यहाँ पर वैट जोड़ने से पहले वो मूल्य को हमने वास्तविक मूल्य मान लिया, एक्स मान लिया। अब वास्तविक मूल्य उसका एक्स रुपये है, उसके ऊपर टैक्स है आठ प्रतिशत, तो टैक्स लगने के बाद मूल्य हमें निकालना है। आठ प्रतिशत है वो किसके ऊपर लग गया, वो वास्तविक मूल्य के ऊपर, यानी एक्स के ऊपर आठ प्रतिशत, एक्स का आठ प्रतिशत ये हमारे पास आ जाएगा। इसको हम चार से काट देंगे, ऊपर दो आएगा नीचे पच्चीस, तो दो एक्स बटे पच्चीस रुपये। ये है वैट रुपये में, वहाँ प्रतिशत में था, इसको मैंने रुपये में बदल लिया। इस x का आठ प्रतिशत, क्योंकि वैट लगा था वास्तविक मूल्य के ऊपर, तो x का आठ प्रतिशत दो एक्स बटे पच्चीस, तो इतने रुपए उसके ऊपर क्या लगा है, वैट या टैक्स कर लगा है x के ऊपर। अब ये हमारे पास वास्तविक मूल्य था, ये इसके ऊपर वैट है, इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, चौवन सौ, यानी वैट सहित, कर सहित, क्योंकि ये हमारे पास है वास्तविक मूल्य और ये है अलग से वैट। इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हेयर ड्रायर का मूल्य कर सहित या वैट सहित, और बराबर दे रखे हमें चौवन सौ। यहाँ पर लिखेंगे हेयर ड्रायर का मूल्य कर सहित या वैट सहित क्या हो जाएगा, ये तो उसका वास्तविक मूल्य है x जमा वैट, जितना वैट लग गया उसके ऊपर दो एक्स बटे पच्चीस, ये हो जाएगा। और ऊपर हमारे पास हेयर ड्रायर का मूल्य वैट सहित कितना है, चौवन सौ रुपये। तो ये भी है उसका हेयर ड्रायर का मूल्य वैट सहित, और ये भी हेयर ड्रायर का मूल्य है वैट सहित, तो दोनों को हम बराबर रख देंगे यहाँ से, x जमा दो एक्स बटे पच्चीस बराबर हो जाएगा चौवन सौ। यहाँ पर लघुत्तम लेंगे हम, पच्चीस आएगा लघुत्तम, भाग देंगे पच्चीस एक्स जमा दो एक्स बराबर चौवन सौ। हमने सिर्फ यहाँ पे जोड़ किया है, जो आप भिन्नों का जोड़ करना पीछे सीख चुके हैं वही हमने यहाँ पर किया है। तो ये हमारे पास हो जाएगा पच्चीस एक्स जमा दो एक्स, पच्चीस और दो सत्ताईस एक्स बटे पच्चीस बराबर चौवन सौ। इसको हल कर देंगे हम, आर पार गुणा करेंगे, सत्ताईस एक्स गुणा एक हो जाएगा सत्ताईस एक्स बराबर चौवन सौ गुणा पच्चीस, ये हमारे पास आ जाएगा हल करने के बाद एक लाख पैंतीस हज़ार, गुणा किया हमने चौवन सौ को पच्चीस से, एक लाख पैंतीस हज़ार। तो सत्ताईस एक्स बराबर है एक लाख पैंतीस हज़ार। हमें निकालना एक्स का मान, एक्स क्या हो जाएगा, सत्ताईस नीचे आ जाएगा, एक लाख पैंतीस हज़ार भाग में सत्ताईस, इसको सत्ताईस से भाग देंगे हम तो ये हमारे पास आएगा पाँच हज़ार, ये आ जाएगा पाँच हज़ार रुपये। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर एक्स, एक्स क्या था हमारा, एक्स हमने मानना था वास्तविक मूल्य, यानी कि वैट जोड़ने से पहले का मूल्य, तो उसका वैट जोड़ने से पहले का मूल्य हो जाएगा पाँच हज़ार रुपये।